तो आज हम मेरी नानी की सबसे फेमस वाली रेसिपी यानी कि Mathiya बनाने वाले हैं। तो Mathiya की रेसिपी देखने के लिए हम शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे हमने डेढ़ ग्लास जितना पानी लिया है, एक पतीले में ले लीजिएगा और उसके अंदर हम ऐड करने वाले हैं मिर्ची की पेस्ट। अब मिर्ची आपको तीखी पसंद हो तो तीखी मिर्ची लीजिएगा, वरना फिर आप नॉर्मल वाली भी ले सकते हैं। तो हमने डेढ़ चम्मच जितनी मिर्ची की पेस्ट ऐड कर दी है और अब इस पानी को हमें उबालना है। तो हम इसे तब तक उबालेंगे जब तक कि ये हमने डेढ़ ग्लास पानी डाला ना वो पूरा आधा हो जाए ना, तब तक हमें इसे उबालना है। ये देखिए हमारा पानी जो है ना वो उबल चुका है और मिर्ची ने अपना कलर भी थोड़ा सा चेंज कर दिया है। अब इसको हम छान लेंगे। तो छानने से क्या होगा, मिर्ची के जो चंक्स है ना वो बिल्कुल भी पानी में नहीं आएंगे और आने भी नहीं चाहिए ना, Mathiya में फिर बेलने में प्रॉब्लम होगी। तो ये हमने मिर्ची वाला पानी जो है ना उसको छान लिया है। अब इसके अंदर हमें और कुछ ऐड करना है, तो जो इंग्रेडिएंट्स ऐड करने हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहले हम इसके अंदर घी ऐड करेंगे। घी से क्या होगा कि हमें मोइन डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्टली पानी के अंदर ही हम ऐड कर रहे हैं। और घी हमने यहाँ पे चार चम्मच के करीब लिया हुआ है। और अब इसके अंदर हम शक्कर ऐड करेंगे, तो आप अपने मिठास के अनुसार ऐड कर सकते हैं। वैसे Mathiya जो है ना वो स्वीट होते हैं। हमने यहाँ पे पाँच सौ ग्राम Mathiya के आटे के लिए तीन चम्मच जितनी शक्कर ऐड करी है। और अब इसे हमें वापस से उबालने के लिए रख देना है और इसे हमें वापस दस मिनट के लिए उबालना है। और इसके अंदर ही हम नमक भी ऐड कर देंगे। तो हम नमक यहाँ पे स्वाद अनुसार ऐड करेंगे, आप अपने हिसाब से नमक एडजस्ट कर दीजिएगा अपने स्वाद के अनुसार। और इसमें ना वीडियो में एक शॉर्ट लेना भूल गई हूँ, तो आपको इसके अंदर चुटकी भर हींग भी ऐड कर देनी है इसी पानी में। जब तक ये उबलता है तब तक मैं आपको आटे का नाप दिखा देती हूँ।
तो ये देखिए, ये जो बोल है वो पैंतालीस ग्राम्स का है। अब इसके अंदर हम ये उड़द का आटा है वो लेंगे, वो हमें एक सौ पच्चीस ग्राम लेना है, एक सौ पच्चीस ग्राम्स। तो पैंतालीस ग्राम्स प्लस एक सौ पच्चीस करेंगे तो एक सौ सत्तर ग्राम्स होना चाहिए इसका नाप।
तो टोटल हम यहाँ पे छह सौ ग्राम के मठिए प्रिपेयर करने वाले हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि हमारे एक सौ पच्चीस ग्राम का उड़द का आटा हमने ले लिया है। यहाँ पे एक सौ सत्तर इसलिए दिखा रहा है क्योंकि पैंतालीस ग्राम का तो बोल ही है इसीलिए।
और साथ में यहाँ हमने पाँच सौ ग्राम्स का लिया है मठ का आटा। अब इसको मैं आपको नाप के दिखा देती हूँ, ये लेगा। ये देखिए पाँच सौ पंद्रह ग्राम्स है। अभी इसके अंदर हम इसको मिलाएंगे, मतलब ये दोनों आटे को हमें मिक्स करना है, ठीक है। ये दोनों आटे से हम बनाएंगे हमारा Mathiya का आटा। हम छान के ऐड करें, दोनों आटे को हम छान के ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे जो उड़द का आटा लिया ना उसको अच्छे से छान लेना है। एक सौ पच्चीस ग्राम्स याद रखिएगा, नाप अनुसार लेंगे ना तो हमारे मठिए बहुत ही अच्छे बनेंगे। इसको छान लेंगे।
मटका जो आटा है ना वो लेंगे पाँच सौ ग्राम्स, उसको भी छान देंगे। ये हमने दोनों आटे को छान लिया है। अब इसके अंदर ये जो लम्स है ना इसको हम डिस्कार्ड कर देंगे।
अब हम इसके अंदर एक छोटी चम्मच यहाँ पे अजवाइन ऐड कर रहे हैं। तो अजवाइन को अच्छे से हाथों के बीच में मसल के फिर ऐड करना है। और यहाँ पे हमारा पानी जो है वो भी गर्म हो चुका है और उसे अब थोड़ा ठंडा होने देंगे। तब तक हम सेम जितना हमने अजवाइन लिया उसी नाप के अनुसार हम यहाँ पे वाइट तिल जो होते हैं ना वो ऐड करेंगे। और जो हमने पानी उबाला था वो ठंडा हो चुका है। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे पिंच ऑफ सोडा ऐड करना है और उसे मिला देंगे। और फिर ये जो हमने पानी प्रिपेयर किया है ना उसी से हम आटा गूँथने वाले हैं। तो ये जो Mathiya की रेसिपी है वो मेरी नानी की सबसे फेमस वाली रेसिपी है। जब भी दिवाली के टाइम पे हमारे गांव में सबको Mathiya बनाना होता था तो मेरी नानी को बुलाते हैं और उनसे ही आटा गुथवाते हैं। तो नानी के हाथ के जो मठिए हैं ना वो बहुत ही टेस्टी बनते हैं। सब लोग मेरी नानी के हाथ के मठिए के बहुत बड़े फ़ैन हो चुके हैं। और ये वाले जो मम्मी ने रेसिपी सीखी है वो भी नानी से ही सीखी है और अब मैं भी मम्मी और नानी दोनों से सीख रही हूँ। तो Mathiya बनाने में मेरी मम्मी बचपन से नानी की मदद करती आई है और आज मैं मेरी मम्मी की मदद कर रही हूँ। और ये आटा हमने इस तरह से गूँथ लिया है, इस तरह से टाइट रखना है। अब प्लेटफॉर्म के ऊपर ना हम एक इस तरह से नैपकिन रख देंगे और उसके ऊपर हमने जो आटा गूँथा है ना
वो वाला बर्तन रख देंगे। अब इसको ना हमें
खलबट्टे की जो मूसल होती है ना उससे अच्छे से हमें इसको कूट लेना है। तो इसके ऊपर हम थोड़ा सा घी लगा रहे हैं जिससे कि ये चिपक ना जाए आटे के साथ। तो आटे पे भी थोड़ा सा इस तरह से लगा दीजिएगा। और अब इसे हमें तब तक कूटना है जब तक ये एकदम सॉफ्ट ना हो जाए, सारा आटा जो है ना वो एक इवन ना हो जाए तब तक हम इसे कूटेंगे। तो इसको कूटने में करीब हमें आधा घंटा तो चला जाएगा। तो आधे घंटे के लिए इसको कूटते रहना है, कंटिन्यूअसली कूटते रहेगा। तो मेरी नानी ना हर दिवाली पर ये बनाती है, हर साल बनाती है दिवाली पर। और हमारे घर में जब मेहमान आते हैं ना तो स्पेशली ये Mathiya उनको सबसे अच्छा लगता है, मेरी नानी के हाथ का बनाया हुआ। नानी की इसमें बहुत ही अच्छी वाली स्पेशलिटी हो गई है। और वो जो बनाती है ना मठिए वो एकदम ही सॉफ्ट बनते हैं और बस थोड़ा सा टच करने पे टूट जाए ऐसे नरम नरम मठिए बनाती है वो। और उनके मठिए जो है ना वो बिल्कुल भी लाल नहीं होते हैं, सारे वाइट के वाइट और फूले फूले से बनते हैं। तो मैं आपको जल्दी नानी से मिलाऊंगी। आपने मेरे पहले कहीं ऐसे वीडियोस में नानी को देखा ही होगा। अब जब मैं नानी से मिलूंगी ना आप लोगों को पक्का उनसे मिलवाऊंगी।
तो ये जो Mathiya है ना, इसकी प्रोसेस थोड़ी सी हार्ड और लंबी इसीलिए होती है कि इसको इसका जो आटा होता है ना उसे बनाने में ही बहुत देर लग जाती है। इसे कूटना पड़ता है, फिर उससे भी ज़्यादा इसे और मसलना पड़ता है। एकदम मसलते हैं ना तो ये थोड़ा सा चिकना हो जाता है, इसलिए मसलना और कूटना इसके मेन प्रोसेस होते हैं। बाकी तो इसकी प्रोसेस सब आगे पीछे वाले तो इजी है, बस यही मेन हार्ड प्रोसेस है। तो ये देखिए इस तरह से आटे को हमने बहुत ही अच्छे से कूट लिया है, करीब आधे घंटे तक तो कूटना है। और फिर इसे इस तरह से हमें मसलते जाना है, इस तरह लंबा की खींच के फिर वापस फोल्ड कीजिए, फिर वापस खींचिए, वापस फोल्ड कीजिए। ये प्रोसेस कई बार करेंगे ना तो आटा बहुत ही अच्छा चिकना हो जाएगा। ये हाथों में बहुत चिपकता है, उड़द की दाल का आटा होता है ना तो उसकी वजह से ये हाथों में बहुत चिपकता है, तो इसको अच्छे से हमें मसलना पड़ता है। ये देखिए आप दोनों के बीच का डिफरेंस देख सकते हैं, ये येलो कलर का है और इसको जिसे हमने मसला है ना वो वाइट कलर हो गया है। तो सारा आटा हम इसी तरह से मसल लेंगे और इस तरह से वाइट हो जाए ना तब तक हमें इसे मसलना है। तो इसको कूटने में आधा घंटा लगता है और इसी तरह से मसलने में इसको करीब पंद्रह बीस मिनट लग जाते हैं। तो आपका एक घंटा आसपास तो इसी में चला जाएगा। और ये सारा आटा हमने अच्छे से मसल के रेडी कर दिया है। अब हम इस आटे को ना एक दूसरे बोल में रखकर उसे अच्छे से ढक के थोड़ी देर के लिए हमें इसे रेस्ट देना है। तो दस पंद्रह मिनट के लिए हम इसे यूं ही ढककर साइड में छोड़ देंगे और तब तक के लिए हम इस, इसके आगे की प्रोसेस करते हैं। अब हमें आटे के जो लोई है ना उसके लिए हमें साटा प्रिपेयर करना है। तो साटे के लिए हमने यहाँ पे तीन चम्मच जितना मैदा लिया है और इस मैदे के अंदर हमें ऐड करना है घी। तो साटा बेसिकली इसलिए होता है कि इससे हमारे जो मठिए होते हैं ना वो एकदम शाइनी बनते हैं, ग्लॉसी बनते हैं और उसके ऊपर एक अलग से चमक आ जाती है। तो साटे में हमने मैदा तीन चम्मच और उसके अंदर घी चार चम्मच ऐड किया है। अब इसे अच्छे से हमें फेंट लेना है। ये ज़्यादा क्रीमी नहीं होगा क्योंकि क्रीमी तो तब होता ना जब हम इसके अंदर शक्कर ऐड करते, तो हमने इसके अंदर शक्कर नहीं ऐड करी है, सिर्फ मैदा और घी लिया है। पर इसे फेंटना बहुत ही अच्छे से है। यहाँ हमारा साटा जो है वो बहुत ही अच्छे से रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना ग्लॉसी दिख रहा है। अब हम क्या करेंगे, हमने जो आटे को रेस्ट दिया था ना वो आटे की हमें इस तरह से सिलेंड्रिकल एकदम रोल करते जाना है।
अभी जो हमने आटा गूँथा है वो लेंगे और इसको इस तरह से रोल करते जाना है।
जितना पतला हो सके इतना रोल करेंगे, जितने आपको साइज़ के अनुसार Mathiya बनाने हो उतना रोल करना है।
इसकी हम पेड़े बनाएंगे Mathiya बनाने के लिए देंगे।
और उसकी हमें और इसके हमें पीसेस कर लेने हैं।
सेम साइज़ के पेड़े कट कर देने हैं।
इस तरह से हम एक ही नाप के अनुसार इसके टुकड़े कट करेंगे।
अब ये जो पेड़े बन गए हैं उसे हम साटा जो बना है उसके अंदर डालते जाएंगे। जैसे जैसे सारे पेड़े बनते जाए साटे के अंदर डालते जाना है।
तो यहाँ हमारे सारे के सारे आटे के पेड़े हमने बना दिए हैं और उसे हमने साटे के अंदर मिक्स कर देना है। अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे कि सारा पेड़ा जो है ना, मतलब जितने भी पेड़े हैं वो सारे साटे से कवर हो जाए, तो उससे ग्लॉसीनेस अच्छी आएगी और हमें बेलने में भी इसमें बहुत ही हेल्पफुल रहेगा ये।
इस तरह से एक बड़ा सा दुपट्टा हमें फैला लेना है, इसके ऊपर हम बेल के डालते जाएंगे। और यहाँ पे हमने ये प्लास्टिक लिया है, आप कोई भी प्लास्टिक की शीट ले सकते हैं या फिर आपके पास पेपर फॉइल हो तो वो भी ले सकते हैं। इस तरह से दो टुकड़े करेंगे, इसके बीच में हम बताती हूँ किस तरह से बेलना है। इसके बीच में इस तरह से हमें एक पेड़ा रखना है जो हमने आटा गूँथा है उसका, और उसको बंद कर देना है ऊपर से और फिर इसको बेल लेना है, एकदम पतला बेलना है। इस तरह से करोगे ना तो आसानी से बे, बेल जाएगा और नीचे चिपकता नहीं है। ये चिपकना नहीं चाहिए वरना फिर ये आटा फट सकता है। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से एकदम पतला बेलना है। जितना पतला हो सके उतना पतला बेलोगे ना तो ये अच्छे से क्रिस्पी बनेंगे। ये बन चुका है।
अब बेलन के
के ऊपर इसको लपेटेंगे। यूं लेके फिर दुपट्टे के ऊपर इस तरह से इसको रख देना है। इसी तरह से सारे Mathiya हम बनाकर बेलकर रेडी कर देंगे।
तो ये देखिए हमने इस तरह से सारे के सारे Mathiya बनाकर रेडी कर दिए हैं। तो आपको इसे बेल के एक दुपट्टे के ऊपर रखते जाना है, ज़्यादा देर तक सुखाना नहीं है। बस दोनों तरफ से इसे थोड़ी सी हवा लग जाए ना तब तक हमें इसे दुपट्टे पे रखना है और फिर इसे हमें इस तरह से इकट्ठा करके स्टैक करते जाना है, सूखने के लिए नहीं रखने हैं इसे।
अब हमने यहाँ पे ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है और हमारे Mathiya भी रेडी हो चुके हैं। तो एक के बाद एक हम इसके अंदर फ्राई करेंगे
और फिर हम इसे फ्राई करने डाल देंगे। तो एक एक करके हमें इसे फ्राई करना है। तो एक जन डालते जाना है और दूसरा जन इसे निकालते जाना है। इसे फ्राई होने में बिल्कुल भी देर नहीं लगती है। आप देख सकते हो ये फटाफट से फ्राई होता है। और एक साइड से डाल दिया, फिर दूसरी साइड डाल देना है और फिर निकाल देना है। और फिर तीन चार इस तरह से इकट्ठा करके उसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है ना वो हमें इस तरह से निकाल देना है और बस उसे रखते जाना है। एक पेपर ले लीजिएगा, पेपर फॉइल, उसके ऊपर रखते जाना, एक्स्ट्रा ऑयल सारा अब्जॉर्ब हो जाएगा उसके अंदर।
तो ये देखिए फटाफट से ये फ्राई हो जाते हैं, ज़्यादा देर नहीं लगती है इसको फ्राई होने में। इसी तरह से हम सारे फ्राई कर देंगे। ये देखिए कितने मस्त फूले फूले से बन रहे हैं ना। तो आप एक एक खोलते जाइएगा और डालते जाइएगा, मस्त फूले फूले से हमारे Mathiya बन के रेडी हो जाएंगे। और एक इको बैग पेपर ले लीजिएगा, उसके ऊपर रख दीजिएगा तो ऑयल सारा उसमें एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो ये देखिए, ये हमारे Mathiya फूले फूले से बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा टेक्सचर आया है और एकदम सॉफ्ट, नरम और पतले पतले से Mathiya बने हैं। और इसके अंदर आप बबल्स तो बिल्कुल देख ही सकते हैं। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, आपकी कमेंट्स भी शेयर कीजिएगा। आप बहुत ही अच्छी कमेंट्स करते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है आपकी कमेंट्स पढ़ के। और मुझे मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी हमें फॉलो कर दीजिएगा, नेहा और नैया व्लॉग्स और नेहा भट्ट और डॉक्टर नैया भट्ट करके हमारी फेसबुक पे प्रोफाइल है, उसे फॉलो कर ज़रूर कर दीजिएगा। मैं ये एक आपको तोड़ के बता रही हूँ, ये एकदम क्रिस्पी बने हैं, ये देख सकते हैं आप लोग। सिर्फ थोड़ा सा टच करने पे ये टूट जाते हैं, यानी कि कितने नरम बने होंगे आप इसका इमेजिन कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नई और शानदार रेसिपी के साथ। बने रहिएगा हमारे साथ हमारे यूट्यूब चैनल पे। See you.